जैहिन दोस्तों कैसे आप सब लोग आशा करता हूँ कि आप सब लोग स्वस्त होंगे आपके अपने चैनल टीम सिक्षा में आपका दोस्त सहे दिल से आपका स्वागत करता है आज मैं आपके लिए weekly dose लाया हूँ जैसा कि आपको पता है मैं हफते बर में पूरी हफते में जो पढ़ाया रहता हूं आज के दिन मैं weekly dose आपके लिए लाता हूँ देर ना करते वे शुरू करते अब वीडियो को कल के वीडियो में मैंने आपसे question पूछा था उडिसा प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है इसका सही जवाब है भुवनेश्वर उडिसा की जो राजधानी है उसका नाम भुवनेश्वर है उडिसा के जो वर्तमान में जो मुख्य मंत्री है उनका नाम नवीन पतनायक है उडिसा के जो राजपाल है गवर्नर है उनका नाम गणेशी लाल है उरिसा के जो चीफ जश्टेस है हाई कोट के उनका नाम मुहमद राफिक है चलिए वीकली डोसे शुरू करते हैं अब आपके लिए किस IIT संस्था ने इनक्यूडेट स्टार्टप के साथ मिलकर एक पोर्टेबल हॉस्पिटल यूनिट त्यार करने किया है इसका सही जवाब है IIT मदरास ने एक इनक्यूडेट स्टार्टप के साथ मिलकर एक पोर्टेबल हॉस्पिटल स्टार्ट किया गया है इस हॉस्पिटल को चार लोग मिलक बी 2-गंटे के अंदर त्यार कर लेंगे और इसको असानी से कहीं भी टांफेर किया जा सकता है इसमें ऑस्पिटल में एक आपका डॉक्तर का रूम होगा, एक आईसियू का होगा और एक वाड रूम होगा जिसमें जो भी मेडिसिन दूर्ड़ समान होगे इसको रखाई जास इनर्जी नाम से एक पहल उत्पर्ण करके कचड़े से बिजले उत्पादन की सुर्ख नियम बनाए हैं इसका सही जवाब है उत्राखंड उत्राखंड ने जो वेस्ट उनर्जी जो इनका पहल है इसमें क्या है कि जो कचड़ा है कचड़ा जो फेका जाता है उसको डंप किया जाता है कुछ लोग जला देते हैं उस कचड़े से उत्राखंड सरकार क्या चारी है कि वहाँ पर बिजली बनाया जाए जिसको ये वेस्ट ना हो और इसको इस वेस्ट को हम एनरजी के उसमें उत्राखंड के जो मुख्य मंत्री है वर्तमान में उनका नाम त्रिवेंद सिंग रावत है उत्राखंड के राज जपाल का नाम बेबी रानी मौर्या है उत्राखंड के जो चीफ जस्टिस है रामेश रामनाक्थन उत्राखंड हाई कोड की चीफ जस्टिस है नेक्स्ट वो राज जो साल 2022 तक प्राक्रतिक तरीके से खेती करने वाला देश का पहला राज बनेगा इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश ने 2022 तक ये घोशना की है कि वो अपने राज को प्राकरतिक तरीके से खेती करने के लिए उपज बनाएगा ये बहुत ही अच्छा पहल है हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है और धरमशाला है शिमला हिमाचल प्रदेश की ग्रीश मकालीन समर कैपिटल है और धरमशाला वहां की विंटर कैपिटल है हिमाचल प्रदेश की वर्तमान में जो मुख्यमंत्री उनका नाम जैराम ठाकूर है इमाचल प्रदेश के जो वर्तमान में राजपाल उनका नाम बंदारू दत्तार है इमाचल प्रदेश के जो चीफ जस्टिस है उनका नाम लिंगप्पा नारायन स्वामी है फीफा ने घोशना किये कि 2022 विश्वकप किस देश में आयूजित किया जाएगा फीफा ने घोशना किये कि 2022 का जो विश्वकप है वो कतर में आयूजित किया जाएगा नेक्स्ट कोशन नरेंद मोदी प्रदान मंती नरेंद मोदी सोशल साइट ट्विटर पर 6 करोड फॉल्वर के साथ किस इस्थान पर पहुँच गये हैं जापानी स्पेस सेंटर से हाल में ही किस मिशन को लॉँच किया है योई ने जापान के स्पेस रिचर्स सेंटर से होप मार्स मिशन लॉँच किया है अरब देशों में योई पहला देश बन गया है जिसने मंगल मिशन को लॉँच किया है कि सबसे अमीर महिला रौशनी नाडार को हाल में किस कमपणी का चेर परसंग चुना गया है HCL Tech का रोश्णी नाडार को HCL Tech का चेयर परसन चुना गया है रोश्णी नाडार शिव नाडार की पुत्री है जो HCL के इस समय वर्तमान में चेयर एमडी है CEO है Next question उद्योग मंदल फिक्की की एक रिपोर्ट की अनुसार भारत में कोरोना संकट के कारण कितने प्रतीशत नौक्रियां घटने का असार है इसका सही जवाई 20 प्रतीशत भारत में 20 प्रतीशत नौक्रियों घटने का असार है कोरोना संकट के कारण Next question असम सरकार ने घोशना किये कि राज में हाल में ही आई बार से राष्टिय उद्यान के 108 जानवरों की मौत हो गई है कौन सा राष्टिय उद्धान है फ्रेंट काजी रंगा राष्टिय उद्धान काजी रंगा राष्टिय उद्यान में 108 जानवरों की बार के कारण मित्य हो गई है असम की राजधानी दिस्पुर है असम का सबसे बड़ा शहर गोहाटी है असम के जो वर्तमान में मुख्य मंत्री है इनका नाम सरबंदा सोनोवाल है असम के जो राजपाल है उनका नाम जगदीश मुखी है असम के जो हाई कोट के जो चीफ जस्टिस है उनका नाम आजय लामभा है जम्मू और कश्मीर प्रशासन ने इस्थानिय निकाय चुनाव और पंचायती राज संस्थाओं के सभी निर्वाची सदस्यों को कितने लाग रुपे का जीवन वीमा करने की घोशना की है 25 लाग रुपे का इसमें कहा गया है कि अगर इस्थानिय निकाय या पंचायती चुनाव और पिनिर्वाजी सदस्यों को अगर आतंगादी हमले में वहां पर जैसे वहां पर आतंगादी गतिविदियां रहती ही जम्म कश्मीर में अगर उनकी मित्य हो जाती ही तो जीवन कभर के रुपे उनको 25 लाग रुपे दिया जाएगा LIC से अब जम्मू कश्मीर जो था एक पहले एक राज्य था लेकिन 5 अगस 2019 को संसर्द में पास हुआ और जो कानून बना अबेटमेंट 31 अक्टूबर 2019 को बन गया उसमें जम्मू कश्मीर को राज जिसे अलग करके जम्मू कश्मीर को पहले तो दो भाग में तोड़ा गया एक जम्मू कश्मीर बना और दूसरा लद्दाग दोनों को यूटी बना दिया गया केंदर शासिस प्रदेश यूनें टेरिटरी बना दिया गया है जम्मू कश्मीर कि जो राजधानी है श्रीनगर है गर्मी में और जम्मू जो है वो ठंड की राजधानी है अब सीम तो वहाँ बैठेंगे ने क्योंकि राज हट गया अब वहाँ केंदर शासी प्रदेश हो गया है तो जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर है उनका नाम गिरीश चंद्र मुर्मू है और जम्मू कश्मीर के जो हाई कोड की जो चीफ जर्षिस है उनका नाम राजेश ओसवाल है अब लद्दाग के बारे में भी आपको बतादू, लद्दाग की capital लद्दाग है, यहां के जो राजपाल है, उनका नाम राधा करिश्न मातु है, जो राजपाल बने हैं, लद्दाग के हाई कोट के जो चीफ जश्ट्रीस है उनका नाम गीता मित्तल है एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि जैसे जम्मु कश्मीर राज जब था वो एक अलग था उस समय राज़िपाल बनते थे वो अलग चीज़ है लेकिन अब ये आपके important question में पूछा जा सकता है कि जम्मु कश्मीर के पहले राज़िपाल कौन है तो उसका सही जब हो जाएगा गिरीश चंद मुर्मू और ये भी पूछा जा सकता है कि लद्दाक के पहले गवर्नर कौन है इसमें ये पूछ क्योंकि लद्दाक पहले राज़ित तो था नहीं ना ही केंदर शास्थित प्रदेश था लद्दाक तो जम्मु कश्मीर का एक भाग था अब उसको अलग कर दिया गया तो अब लद्दाक के पहले राज़िपाल कौन बने राधा कृष्ने माथू नेक्स्ट कोशन की तरह बढ़ते हैं वो देश जिसने हाल में हौंग कॉंग कोंग के साथ अपने प्रत्यरपन की विवस्था को निलम्भित कर दिया है इसका सही जवाब है ब्रिटेन नेक्स्ट कोशन हाल में ही किस देश के शोद करताओं ने पूर्वी हिंद महासागर में पहली सुपर जॉइंड आई स्पॉट प्रजाती बाइथुनस रक्सा की खोच की है इसका सही जवाब है सिंगापूर अच्छा बाइथुनस रक्सा जो है ये उसका सैंटिफिक ने में इसको समुद्र का कौक्रोच भी कहते हैं इसकी खोच जो है सिंगापूर ने की है हाल में ही किस राजी सरकार ने वाहे विकास शुल्क की और अफसनरशना विकास शुल्क इंफ्रा स्ट्रक्चरल डेवलप्मेंट चार्जेस को लंबित देदाताओं की एक मुस्त वसूली के लिए समाधान के विकास नामक एक योजना शुरू की है यह जो केंदु सरकार का योजना था समाधान से विकास उसी के तहत इसको लॉंच किया गया है यह हर्याना सरकार में लॉंच किया हर्याना राज में हर्याना की कैपिटल चंडीगड चंडीगड जो है वो आपका हर्याना और पंजाब का जॉइंड कैपिटल है हर्याना की जो मुख्यमंत्री है उनका नाम मनोहर लाल खटर है हर्याना की राजपाल का नाम सत्य देव नारायन आर्या है हर्याना की जो चीफ जश्टिस है उनका नाम रवी शंकर ज्छा है मद्र प्रदेश के मद्र प्रदेश के किस राजपाल का हाल में 85 वर्ष की आयू में निधन हो गया है लाल जी टंडन मद्र प्रदेश के लाल जी टंडन राजपाल थे जिनका हाल में ही लखनों के मिधानता उस्पिटल में निधन हो गया है ये विगत कई मैनों से ये बिमार चल ले थे लखनों के मेदान तो ऑस्पिटल में भरती थे इसलिए मद्रप्रदेश में कारेकारी राजपाल आनंदी बेंट पेटेवल को बनाए गया था जो की उत्तरप्रदेश की वर्तमान में राजपाल है मद्रप्रदेश की राजपानी भोपाल है मद्रप्रदेश की मुख्य मंतरी का नाम शिव्रास सिंह चोहान है next question विश्व बैर्डमिन्टन संग ने अध्यक्षपत के फैसले के लिए कितनी बार तक के लिए सीमित कर दिया चार बार के लिए अब विश्वी बैंडमिंटेंट संक्य जो अध्यक्ष होंगे वो चार बार तक के लिए ही रह सकते हैं किस राजय सरकार ने अनुसूची जातियों के सर्वाग्रीन विकास के लिए नवीन रोजगार छतरी योजना शुरू की है इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राजिस ने नवीन रोजगार छतरी योजना शुरू की है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनाउ है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम योगी आदितनाथ है उत्तर प्रदेश के जो राजिपाल है उनका नाम आनन्दिवेन पटेल है उत्तर प्रदेश के जो हाइकूड के चिफ जस्टिस है गोविंद माथुर है उर्जा दक्षता को बढ़ाने के लिए और इलेक्ट्रिक मोवेल्टी को बढ़ावा देने के लिए केंद्री उर्जा मंत्री आरकेख सिंग ने जिस शहर के चैन्फलूड क्लब में भारत के पहले सार्विनित एवी इलेक्ट्राणिक विकिल चार्जिंग प्लाजा का उटख चार्जिन के लिए वार्ट प्लाजिन प्लाजा का उडखाटत दिल्ली में किया है दिल्ली की राजधानी दिल्ली है दिल्ली के जो मुख्यमंत्री है अर्विन केजरिवाल है दिल्ली के जो राजपाल है अनील बैजल है दिल्ली के जो हाई कोट के Chief Justice है उनका नाम D.N. पतेल है नेक्स्ट कोशन अंतरास्टी एक क्रिकेट परिशद ICC ने हाल में जिस टूनामेंट को इस साल सगित करने का फैसा लिया है Men's T20 World Cup इस साल आस्ट्रेलिया में Men's T20 World Cup होने वाला था जिसको ICC ने कोरोना के कारण रद कर दिया है Next Question ICC Test Ranking में Jason Holder को पचाड़ कर कौन नंबर वन और लांडर बन गया है Ben's Stroke Ben's Stroke ने Jason Holder को पचाड़ कर नंबर वन और लांडर बन गया है Test Ranking में अभी आपको एक important question यह भी है कि कोरोना काल में सबसे पहला अंतराश्टी मैच कौन सा खेला के जा रहा है इंगलैंड और West Indies के बीच में इसमें से तीन टेस्ट मैच की श्रिंकला जिसमें से दो टेस्ट मैच हो चुके हैं जिसमें एक West Indies और इंगलैंड ने जीता है अब तीसरे टेस्मेट की कल से शुरुवात हुई है नेक्स्ट कोशन आईसीसी के लार प्रतिबंद का उलंगन करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए हैं डॉम सिबले इंग्लेंड के डॉम सिबले यह ओपनर बल्लेबाज जो ICC के लार प्रतिबंद का उलंगन करने वाले पहले क्रिकेटर बन गया है असल में कुरोना वाइरस के कारण ICC ने ये नियम लगाया था कोई भी गेंड पे लार लगाके गेंड को चिपकाया गया ने ये सलाइवा लगा इससे सलाइवा से ही कोरोना सबसे आधा फ्यलता इसलिए ICC का ये नियम बनाया था तो उसका लंगन जान बुझके ने गलती से हो गया डॉम सिवलेजर इसलिए उन पे प्रतिबंद लगा दिया गया है नेक्स्ट कोश्चन ये संग ने कोरोना संकट से निपटने है तो हाल में कितने अरब यूरो का फंड बनाने की घोशना की है 750 अरब यूरो का ये संग ने 750 अरब यूरो का फंड बनाने की घोशना की है नेक्स्ट कोश्चन Refuse International की एक रिपोर्ट की अनुसार कुरोना महामारी से दुनिया के कितने लोगों का रहने का ठिकाना छिन गया है 16 करोर लोगों का Refuse International के मुताबिक दुनिया भर में 16 करोर लोगों का रहने का छत छिन गया नहीं जो लोग दुस्ती प्रदेश में रहते थे फिर अपने जिलेग में गये, वहां पे भी खानी नहीं होने करों प्रेशान हो गया तो उस तरीके से लोगों को 16 करोर लोगों के जोई खाना छिन गया है और रहने का ठिकाना भी छिन गया है हाल में भारत सरकार ने रक्षा मंत्राले की अधिग्रेण विंग T90 टैंग के लिए 1512 माइन प्याव खरीद है तू भारत अर्थ मूवर लिम्टेट के साथ कितने करोड उपे का अनुबंदन पर हस्ताक्षर किये है 557 करोड उपे 557 करोड उपे के लिए रक्षा मंत्राले भ केंदरी एक हाद प्रसकरन उद्योग मंत्री ने वीडियो कान्फरेंसिंग के माध्यम से किस राज में जोरम मेगा फूड फूड पार्क की उडगाटन किया गया है मिजोरम राज में जोरम मेंगाव फूड पार का उठगाटन किया गया है मिजोरम की राजदानी एजवल है मिजोरम के मुख्य मंतिर का नम जोरम ठांगा है मिजोरम के जो राजपाल है पीए स्रीधरन पलाई है मिजोरम के जो हाई कोट के चीव जश्टिस है उनका नाम आजैई लामभा है किस राज़सरकार ने हाल में मधू बाबू पैंशन योजना की तहट ट्रांसजेंडर समुदाव को शामिल किया है इसका सही जवाब है उडिसा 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 राज्य ने ट्रांसजेंडर सिम्धाओं को मधू बावु पेंशन योजना के तहर शामिल किया है उडिसा के राजधानी भुवनेश्वर है उडिसा के मुख्य मंत्री का नाम नवीन पतनायक है उडिसा के राजिपाल का नाम ग जमेश पोकरिया निशंक ने छात्रों को मानसिक स्वास्त और कल्यान के लिए मनुव समाजिक सहायता प्रदान करने के लिए किस पहल की शुरुवात की है ना पहल की दिमाग पे असर पड़ा है जिस पज़े से बच्चों के लिए और उनके पेरेंट्स के लिए भी एक मनोद पहल की शुरुवात की गई है इसकी शुरुवात प्रधान मंत्री द्वारा जो लागो किया गया था ई विद्या उसी के तहट शुरुवात की गई है किस देश ने नागरिक उद्ध्यन प्रादिकरन रावन के उराण मार्गों पर शोध करेगा श्री लंका श्री लंका के जो नागरिक उद्ध्यन प्रादिकरन है रावन के उद्ध्यन मार्गों पर शोध करेगा आखिर 5000 साल पहले रावन कैसे उड़के जाता था और ये कोई कालपनी घटना जैसे कुछ लोग कहते हैं कि एक कालपनी घटना थी उसके अफशेश आज भी श्रिलंका में तो श्रिलंका सरकार ये जानना चाहती है कि कहा गया है रामयन में कि रामन के वास एक पुश्पक विमान था पांच यार सल पहले इस पे वो सीता माता का हरन करके ल कंट्रोल, BCCI ने किस देश के IPL को आयूजित करना चाहता है, संयुद अरब एमिराथ, BCCI संयुद अरब एमिराथ में IPL की आयूजित करना चाहता है, कल के वीडियो मैंने बताया था कि आपको संयुद अरब एमिराथ में ये आयूजित करना चाहता है, लेकिन आज का नेक्स्ट कोश्चन डियार डियो दारा भारतिय सेना हेतू स्वादेशी विक्सिट ड्रोन जो किया गया उसका नाम क्या है उसका नाम भारत रखा गया है डियार डियो दारा जो भारतिय सेना के लिए स्वादेशी ड्रोन जो बनाया गया है उसका नाम भारत रखा गया है संबलपुर जिले का जो विलंग गाव है, उसका नाम रंग बत्ती विलुं कर दिया है उरिशा सरकार ने Next question, अमेरिका ने किस देश के हुस्टन में अपना वानिज दूतावास बंद करने का आदेश दिया है अमेरिका ने चाइना को हुस्टेन में अपना वानी जुदूतावास बंद करने का आधेश दे दिया और कहा है कि 72 घंटे में आप अपने देश चले जाएं अमेरिका ने अभी एक और जुदूतावास है चाइना का अमेरिका में उसको भी बंद करने का विचार कर रहा है अब आगे भी लोगों को अपने घर से राशन के दुकान पर नहीं आना होगा राशन उनके घर पर पहुचा जाएगा चावल तो मिलेगा ही उनको चावल और बाकी चीज जो मिलती थी राशन पर जैसे आपका कार्ड है लेकिन गेहू के जंगा अब आपको आटा मिलेगा ता तो करना ही पड़ेगा नेक्स्ट कुशन किंद सरकार ने आईटी और बीप्यो कंपनियों के लिए घर से काम करने के जारी निर्देशों को कितने तारीक तक बढ़ा दिया है 31 दिसंबर 2020 तक पहले आईटी करमचारियों को 31 जुलाई 2020 तक वर्क फ्रम होम का कहा गया था ले पर भारत आगया है कोरोना के सबसे अधिक संक्रमन केसों में तो इसलिए केंद सरकार का ये पहले कि 31 दिसंबर 2020 तक सबका वर्क फ्रम होम रहेगा आईटी और बीप्यो कंपनियों के इंप्लॉई क्या नेक्स्ट कोशन किस मशूर मंदिर ने आधी महत्सब जुलाई अगस के उपलक्ष में जंडा फिराया है मिनाक्षी मंदिर मिनाक्षी मंदिर जो है वो तमिल नाडू के मधुरई में पढ़ता है वहाँ पे के वहाँ कोई किसानों ने मिनाक्षी मंदिर पर जंडा फिरा के अपना आधी महत्सब की शुरुवात की है तमिल नाडू की राजदा प्रताप शाही है तमिल नाडू के जो राज जपाल है उनका नाम बनवारी लाल पुरोहित है मैं आपको हर स्टेट के बारे में कैपिटल चीफ मिनेस्टर गवर्नर और हाई कोड बताता हूँ इससे आपको बार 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 बोलने से आपको अच्छे से याद है ताकि हर एक्जाम में कहीं ना कहीं आपको पूछाता ही है कि किस राजी के कौन राजपाल थे इन्होंने क्या नियम बनाए तो हमारे डेली वीडियो से हमने बताते हैं कि यह मुख्यमंत्री ने यह जैसे दिल्ली के हाई कोट के चीफ जर्टिस को ने डी अन पतेल यह सब आपके लिए गौध इंपोर्टेंट पॉइंट्स बनता हैं इसको हमेशा याद रखिएगा नेक्स्ट कोश्चन हाल में ही किस देश ने पुना एक बार पुना वर्ष 1996 के भू अस्तांग्चन के प्रस्ताव की और संकेत देतुए सीमा विवाद सुलजाने है तो भुटान को एक समाधान पैकेज का प्रस्ताव दिया है चाइना ने भुटान को 1996 के भू चुरी है उसको आप वह इस एरिया को चाइना को दे दे और उसके बदले आप उत्तर का एरिया ले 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 तो अब उससे वहां लेने से क्या होगा भारत में अगर भुटान वह इससा दे देता है भारत के लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक हो जाए क्योंकि वहां से आपका अरनाचल प्रदेश एकदम बगल में है और असम एकदम पास में तो इससे चाइना के दोनों स्टेट उसके चाइना के हाथ में आ सकते हैं कब जब बनाने के चाइना की एक पहल है next question विश्व डोपिंग रोधी एजनसी वाड़ा ने देश के राष्टिय डोपिंग परिक्षन प्रियोक्षाला एंटीटीएल एंडीटीएल के निलंबन को और कितने महिने के लिए बढ़ा दिया है चह महिने के लिए पहले ये निलंबन 31 अगस्त को लगा था 6 मेने के लिए लिकिन अब इसको फिर से 6 मेने के लिए बढ़ा दिया है क्योंकि वो राष्टिय डोपिंग एजेंसी के जो नेशनल विश्व डोपिंग एजेंसी है उसके मान के माप डंडो के अनुसार अभी भी राष्टिय डोपिंग एजेंसी प्रयोक्षाला नहीं बन पाई है प्रसित बॉलिवूड अभिनेता सोनु सूध ने श्रमिकों की मदद के लिए किस एप का लॉंज किया है प्रवासी रोजगार एप आप सबोंने सुना होगा कि सोनु सूध ने जो फिल्म अभी नेता है इन्होंने कोरोना काल में जो भी मुंबई या माहराष्ट में जितने लोग भी दूसरे राज़ी के फसे हुए थे उन लोगों को बसों का इंतराम करके खुद से उनको अपने ग्रे जिले उनके ग्रे गाउं तक विजवाया था तो अब सोनु सूध ने एक प्रवासी रोजगार एप की घोशना की है जिसने 500 कंपनिया लिस्टेट होंगी और ये सभी कंपनिया उन लोगों को उनके योगता के अनुसार नौकरी देगी और ये बहुत ही अच्छा पहल है उनका और हो सकता है कि उनके ग्रे जिले में ही या उनके ग्रे राज में ही उनको नौकरी मिल जाए तो ये उससे लिए बहुत अच्छा है कि उनलों को ज्यादा आना नहीं पड़ेगा और अगर महराष्ट में वो तो महराष्ट में भी मिल सकता है उनकी अगर चाहोगे लेकिन ये एक अच्छा पहले कि कुरोना संकर्ट सोनुसूर्थ बहुत अच्छे से सबको मदद कर रहे हैं ये हमारे पूरी टीम के तरफ से उनको सैल्यूट है सोनुसूर्थ जी को चली फ्रेंड्स आज का कोशन आफ दी डे मैं आपसे पूछता हूँ उत्तर प्रदेश की राजधानी का नाम क्या है इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दे अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें शेयर करें जादर जादर लोगों को और चैनल पहली बार आयें तो सस्क्राइब करें और घंटी का बटन दमाना ना भूलें जिससे हमारे वीडियो जो भी वीडियो अप्लोड हो वो आपको सबसे पहले मिले और डेली करेंट आफेर्स कुईज देखने के लिए डेली हमारे चैनल को देखें टीम सिक्षा चैनल को जैहिन दोस्तो